Hello dear kvpy aspirants, kvpy aspirants के लिए वीडियो होने वाला है। बहुत सारे बच्चे की क्वेरी करते हैं कि भैया ये kvpy का फॉर्म कब आता है, तो यार उनकी सिंपल जानकारी बता देता हूँ। kvpy का जो फॉर्म है आपका सितंबर में आता है। जनरली जो एग्ज़ाम है वो होता है जनवरी के अंदर या फिर दिसंबर के अंदर, ओके। लेकिन ड्यू टू कोविड नाइन्टीन इस बार जो है दिसंबर या जनवरी को एक्सटेंड करके 22 मई 2022 को एग्ज़ाम हो रहा है, जो कि दिसंबर 2021 या फिर जनवरी 2022 में होने वाला था, जो कि अभी मई के अंदर 22 तारीख को हो रहा है। अब एक सिचुएशन और है कि उसी सेम डे CMI यानी कि चेन्नई मैथमेटिकल इंस्टीट्यूट, जो कि इंडिया का टॉप रेपुटेड मैथमेटिक्स इंस्टीट्यूट है, उसका भी सेम डे एग्जाम है। तो जो बच्चे kvpy का फॉर्म फिल कर रहे हैं और CMI में इंटरेस्ट रखते हैं तो उनको क्या करना है, kvpy का जो भी आपका फॉर्म है और जो आपका CMI का फॉर्म है वो आपको जो है आपको CMI का जो भी उसका Email Id दिया गया उसके ऊपर शेयर करना है। तो इसे करने से क्या होगा, आपका जो kvpy का जो एग्ज़ाम है 22 मई को है, उस दिन आपका CMI का एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा। सिर्फ उन बच्चों का जो कि उनको मेल करते हैं उनका एग्ज़ाम जो है स्पेशल 23 मई को कंडक्ट किया जाएगा CMI के द्वारा। This is the simple information. अब हम आगे बढ़ते हैं कि भैया प्रिपरेशन कैसे करें, राइट। सो, यार जो बच्चे इलेवेंथ क्लास में हैं उनको तो कोई चक्कर नहीं है, क्योंकि वो तो ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे हैं, राइट। वो तो किसी इंस्टीट्यूट में है या फिर ऑनलाइन प्रिपेयर कर रहे होंगे या फिर कोई कोचिंग ले रखी होगी। प्रॉब्लम उन बच्चों को है जो कि अभी ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहे हैं और एग्जाम जो है kvpy का अभी तक हुआ नहीं है। स्पेशली यानी कि जो बच्चे किन किन एग्जाम से गुजर रहे हैं, जैसे कि जेईई मेन है, जेईई मेन का भी एग्जाम देना है उन बच्चों को, ऑलमोस्ट बच्चे देंगे, ओलंपियाड्स दे रहे होंगे अभी, सी यू ई टी टेस्ट दे रहे होंगे या फिर और अदर एंट्रेंस टेस्ट दे रहे होंगे, राइट। कोई बच्चा नीट का एग्जाम दे रहा होगा, बोर्ड के एग्जाम अभी हुए नहीं है CBSE and बहुत सारे बोर्ड्स के, राजस्थान बोर्ड के 6 अप्रैल से एग्जाम्स है। तो बहुत सारे बच्चों का ये क्वेश्चन है कि भैया हम कैसे करें मैनेज, राइट। जेईई मेन का आ गया, बीच में बोर्ड्स आ गए, boards is very important, then kvpy भी आ गया, तो क्या करें हम, करें तो करें क्या। सो यार आपको जनरली कुछ इन्फॉर्मेशन बताऊंगा। जो पढ़ना था आपने वो पढ़ लिया है, अब मेन है आपको जस्ट रिवाइज करना है, ज़्यादा से ज़्यादा जितना ज़्यादा हो सके रिवाइज करना, राइट। यार इसके लिए आप हमारी टीम की मेंबरशिप प्लान भी ले सकते हो, जिसके अंदर जो भी kvpy स्कॉलर्स है जो कि अभी IISc के अंदर पढ़ रहे हैं या फिर जिन्होंने जेईई एडवांस IIT के अंदर पढ़ रहे हैं, वो तुम्हारी हेल्प कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे रहा हूँ, मेंटरशिप लिंक भी, प्लान भी ले सकते हो, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं कि आपको कैसे स्टडी प्लान बनाना है अभी जो भी आपका 22 मई को एग्जाम है, kvpy वाले जितने भी बच्चे हो। सो, यार आपको जस्ट एक अपडेट दे रखा होगा, I think 28 March is the last date जो कि हुआ था। आपने अगर टेस्ट सिटी अगर चेंज करना था तो उसका भी अपडेट आया था kvpy की वेबसाइट पे, तो आपने अगर किया हो कुछ चेंजेस तो अच्छी बात है।
अब हम बात करते हैं इसका आपको क्या करना है क्या नहीं करना। सो यार आपके पास पर डे के अंदर होते हैं चौबीस घंटे। अब वो समय है नहीं कि आप बाहर जाके खेलो भी, बैडमिंटन भी खेलो, अपनी गर्लफ्रेंड से भी बात करो, घर वालों से भी बात करो, मूवी देखने भी जाओ, खेल भी खेलो, साइकिल भी चलाओ, बाईसाइकिलिंग भी करो, वो टाइम अभी नहीं है। आपके पास टाइम है सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करने का। चौबीस घंटे है तो आप पाँच घंटे छः घंटे नींद लो, बाकी सारा का सारा टाइम जो बचता है उसका सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई के लिए यूजेज करो। जनरली अगर मैं बताऊं, जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं बाथरूम तक जो है न्यूमेरिकल फॉर्मूले चिपका देते हैं, समझे, वो होता है पढ़ाई, ठीक है ना। खाना खाते टाइम डाइनिंग टेबल डाइनिंग टेबल के सामने फॉर्मूले चिपका देते हैं, उसे कहते हैं पढ़ाई, ठीक है। ऐसे बच्चे आईआईटी जाते हैं। सो आपको करना क्या है जनरली, छः घंटे आप नींद ले रहे होंगे, बहुत सारे बच्चे आठ आठ घंटे भी लेते हैं, ठीक है। बहुत सारे बच्चे संडे की वजह से सुबह रात को नौ ग्यारह बजे सोते हैं, सुबह दस बजे उठते हैं। ये नहीं चलेगा, बिल्कुल बिल्कुल नहीं चलेगा, बता रहा हूँ आपको सच में। क्या करना है आपको, छः घंटे नींद लेनी है, ठीक है। आप सात भी ले सकते हो, आठ भी ले सकते हो, इट्स योर चॉइस. मैं छः घंटे आपको बता रहा हूँ, छः इंच आपके लिए बहुत है। अप्रैल का महीना भी चल रहा है, सिर्फ और सिर्फ एक महीना आपके पास है। जेईई मेन का एग्जाम अभी होने वाला है। आपको क्या करना है, छः घंटे आपने नींद ले ली, ठीक है। दो घंटे में, दो घंटे क्या तीन घंटे में मान के चल रहा हूँ कि जस्ट आप लंच भी करते हैं, खाना भी खाते हैं, फ्रेश भी होते हैं, तीन घंटे आप उसके निकाल दो, कितने हो गए, छः तीन नौ घंटे हो गए, ठीक है। तो जस्ट अब आपको क्या करना है, जितने भी घंटे आपके बच गए, टोटल घंटे आपके पास चौबीस है, हम दस घंटे निकाल दे रहे हैं, चौदह घंटे बच चुके हैं, चौदह घंटे बच गए ना, उसमें से आपको क्या करना है, आपको तीन घंटे पढ़ाई करनी है बोर्ड एग्जामिनेशन की, एक घंटा आपको देना है kvpy examination को, दस घंटे आपको देना है बोर्ड जो आपका जेईई मेन का जो एग्जाम होने वाला है उसको। यार जेईई मेन को आप फर्स्ट प्रेफरेंस रखो, दस घंटे पर डे के अंदर कम नहीं होते, जिसके अंदर आपकी कोचिंग भी चल रही है, ठीक है। अब just coaching is not matter, आप खुद कितना सीख रहे हो अभी, दोबारा रिवाइज कितना कर रहे हो, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। I am already JEE advance rank holder with seven सात सौ रैंक था मेरा जेईई एडवांस के अंदर, ऑल इंडिया रैंक, ठीक है, सॉरी ऑल इंडिया नहीं था, ठीक है, सात सौ रैंक था मेरा जेईई एडवांस के अंदर। आपके पास एक महीना है, दस घंटे आपको जेईई मेन की पढ़ाई करनी है, तीन घंटे आपको बोर्ड की पढ़ाई करनी है, एक घंटा आपको जो है आपका kvpy exam की पढ़ाई करनी है, ठीक है। kvpy का आपको बाईस मई का एग्जाम होने वाला है, जेईई मेन का आपका एग्जाम अभी हो रहा है अप्रैल के अंदर। जेईई मेन पे आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है। सबसे ज़रूरी इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं कि आप जस्ट ट्राई करिए कि कम से कम आप 75% तो स्कोर करें ही करें किसी भी हाल में बोर्ड के एग्जामिनेशन में, क्योंकि अगले साल कोई गारंटी नहीं है 75 परसेंटेज का क्राइटेरिया हटे या ना हटे, ठीक है। तो आप ये बात बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, आप जस्ट 75 क्राइटेरिया को भी ध्यान से देखिए।
क्योंकि अगर जेई एडवांस हटा दिया तो क्या हुआ, और भी बहुत सारे एग्जामिनेशन है जो कि मैटर करता है। आप जब आगे इंटरव्यू के लिए जाओगे ना तभी बोर्ड मार्क्स मैटर करेंगे कि पहले बच्चा कैसा पढ़ता था, ठीक है। अपना जेई जो जेई मेन का हम कहीं भी नहीं लगाते एडमिट कार्ड, हमारा टेंथ का लगता है स्कोर कार्ड, ट्वेल्थ का लगता है, ग्रेजुएशन का लगता है, पोस्ट ग्रेजुएशन का लगता है। हमारा एंट्रेंस एग्जामिनेशन का कोई स्कोर कार्ड कहीं काम नहीं आता, सिर्फ एडमिशन के लिए यूज करते हैं हम इसे। हमारा इंटरव्यू अगर आप यूपीएससी, आईएएस, आरएएस कहीं भी जाके देते हैं तो ट्वेल्थ के मार्क्स देखेंगे ही देखेंगे। इलेवंथ में बच्चा कैसा पढ़ रहा था, टेंथ में बच्चा कैसा पढ़ रहा था, शुरू से बच्चा कैसा पढ़ रहा है, ग्रेजुएशन में बच्चे के कैसे मार्क्स है, ये सारा का सारा मैटर करता है गाइस। तो यार ट्वेल्थ के मार्क्स आपके बिल्कुल नहीं गिरने चाहिए, आप ये बात बिल्कुल ध्यान से सुनिए, ठीक है। Thank you so much, खूब पढ़ते रहिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ मेंटरशिप प्लान लिंक का, अगर आपको इंटरेस्ट हो तो आप ले सकते हैं। बता रहा हूँ गेम चेंजिंग प्लान होता है हमारा, ठीक है। गेम चेंजिंग नंबर आते हैं, ओके, पासा बिल्कुल पलट ही जाता है, ओके। और हाँ, एटलीस्ट चालीस परसेंटाइल ऊपर नीचे होने की गारंटी देता हूँ, ऊपर ही होने की, नीचे नहीं होता कभी, ऊपर, ठीक है। अगर आपके सिक्सटी परसेंट आते हैं, नाइन्टी नाइन परसेंटाइल हमारी टीम आपको इतना मतलब आपको रगड़ देगी कि नाइन्टी नाइन परसेंटाइल आप ला सकें, ठीक है। तो आपको जस्ट ये टारगेट करना है कि kvpy आप बिल्कुल स्कॉलर बन सकें, ओके, ठीक है guys, thank you so much. खूब पढ़ते रहिए, छोटों से प्यार करिए, बड़ों का सम्मान कीजिए। धन्यवाद।